शिक्षक साथियों नमस्कार, मेरे चैनल EDUCATOR JI में आपका हार्दिक अभिनंदन है। यह वीडियो वैसे शिक्षक साथियों के लिए है जो बीपीएससी द्वारा निकाले गए प्रधान शिक्षक की तैयारी में लगे हुए हैं। तो इस वीडियो में उनके लिए 20 से 25 महत्वपूर्ण सामान्य विज्ञान के ऑब्जेक्टिव प्रश्न दिए जा रहे हैं। चलिए आइए एक एक प्रश्न को समझते हैं। पहला प्रश्न है, ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी गैस है, अर्थात कौन सी गैस है जो ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी है। चार विकल्प दिया हुआ है, O two, N H three, C O two, N two. तो इन सभी गैसों में से विकल्प सी सही होगा, सी ओ टू अर्थात कार्बन डाइऑक्साइड। अगला प्रश्न है, सूर्य तथा अन्य तारों की विशाल ऊर्जा के स्रोत हैं। चार विकल्प है, ए नाभिकीय संलयन, बी नाभिकीय विखंडन, सी दोनों, डी इनमें से कोई नहीं। तो उचित उत्तर हो जाएगा ए नाभिकीय संलयन, विकल्प ए होगा। अगला प्रश्न है, नाभिकीय विखंडन को नियंत्रित करने में प्रयुक्त होता है, अर्थात क्या प्रयुक्त किया जाता है। चार विकल्प है, लोहे का छड़, स्टील का छड़, कैडमियम का छड़, एल्यूमिनियम का छड़। तो सही उत्तर हो जाएगा उत्तर सी कैडमियम का छड़। अगला प्रश्न है, ऊर्जा का सबसे अधिक प्रत्यक्ष एवं विशाल स्रोत क्या है। विकल्प ए है कोयला, बी है बिजली, सी है सूर्य और डी है परमाणु बम। तो सही विकल्प हो जाएगा विकल्प सी सूर्य। अगला प्रश्न है, बॉक्सनुमा सौर कुकर में 3 से 4 घंटे में अंदर का तापमान हो जाता है, अर्थात कितना हो जाता है। तो ए है 0 डिग्री सी से, विकल्प ए है 0 डिग्री सी से 100 डिग्री सी, विकल्प बी है 100 डिग्री सी से 140 डिग्री सी, विकल्प सी है 140 डिग्री सी से 200 डिग्री सी और विकल्प डी है 200 डिग्री सी से 1000 डिग्री सी। तो सही उत्तर हो जाएगा विकल्प बी 100 डिग्री सी से 140 डिग्री सी। अगला प्रश्न है, पवनों का देश कहा जाता है, अर्थात किस देश को पवन का देश कहते हैं। A Bharat, B Finland, C Denmark और डी है अमेरिका। तो यहाँ सही विकल्प हो जाएगा सी डेनमार्क।
अगला प्रश्न है, पवन विद्युत जनित्र में पवन की चाल कम से कम कितनी होनी चाहिए? विकल्प ए है 15 किलोमीटर प्रति घंटा, बी है 150 किलोमीटर प्रति घंटा, सी है 1.5 किलोमीटर प्रति घंटा और डी है 1500 किलोमीटर प्रति घंटा। तो सही विकल्प हो जाएगा विकल्प ए 15 किलोमीटर प्रति घंटा। अगला प्रश्न है, जीवाश्म ईंधन का उदाहरण है। ए कोयला, बी लकड़ी, सी गोबर गैस, डी ये सभी। तो सही विकल्प हो जाएगा ऊपर के तीनों, कोयला, लकड़ी और गोबर गैस, ये सभी जीवाश्मी ईंधन हैं। अगला प्रश्न है, प्राचीन काल में ऊष्मीय ऊर्जा का सबसे अधिक सामान्य स्रोत था। ए घास, बी लकड़ी, सी पवन और डी बहता जल। तो सही विकल्प हो जाएगा बी लकड़ी। प्राचीन काल में ऊष्मा का यही सबसे सामान्य स्रोत था। अगला प्रश्न है, कार्य करने की क्षमता को कहते हैं, अर्थात क्या कहते हैं? तो चार विकल्प है, बल, बी है शक्ति, सी है ऊर्जा और डी है ईंधन। तो सही विकल्प हो जाएगा सी, कार्य करने की क्षमता को ऊर्जा कहते हैं। अगला प्रश्न है, गोबर गैस एक प्रकार की है, अर्थात क्या है? तो ए प्राकृतिक गैस, बी बायोगैस, सी लकड़ी, डी चूल्हा। तो इस तरह से इसका सही विकल्प हो जाएगा बी गोबर गैस एक प्रकार की बायोगैस है। अगला प्रश्न, नवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत है। ए नाभिकीय ऊर्जा, बी सौर ऊर्जा, सी कोयले से प्राप्त ऊर्जा और डी प्राकृतिक गैस से प्राप्त ऊर्जा। तो सही उत्तर हो जाएगा विकल्प बी सौर ऊर्जा। ये जो है नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत है। अगला प्रश्न है, जैव गैस एक उत्तम ईंधन है क्योंकि इसमें मीथेन गैस पाई जाती है। कितना परसेंट पाई जाती है? विकल्प ए है 50 परसेंट, बी है 60 परसेंट, सी है 70 परसेंट और डी है 75 परसेंट। तो इसका सही विकल्प हो जाएगा विकल्प डी 75 परसेंट। अगला प्रश्न है, अनवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत है। विकल्प ए जीवाश्मी ईंधन, बी सौर ऊर्जा, सी पवन ऊर्जा, डी विद्युत ऊर्जा। तो अनवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत दिए गए विकल्पों में से ए है जीवाश्मी ईंधन, ये अनवीकरणीय होता है। अगला प्रश्न है, सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करती है।
ए है विकल्प सौर उष्मक, बी सौर कुकर, सी सौर सेल और डी विद्युत मोटर। तो यहाँ विकल्प हो जाएगा सी सौर सेल। यह जो सौर सेल है सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलती है। अगला प्रश्न है, एक उत्तम ईंधन है। चार विकल्प है, कोयला, लकड़ी, पेट्रोलियम, जैव गैस। तो इस प्रश्न का सही विकल्प हो जाएगा जैव गैस, विकल्प नंबर डी। यह एक उत्तम ईंधन है। अगला प्रश्न है, नरौरा नाभिकीय विद्युत संयंत्र किस राज्य में स्थित है? विकल्प ए है राजस्थान, विकल्प बी है महाराष्ट्र, विकल्प सी है उत्तर प्रदेश, विकल्प डी है गुजरात। तो सही विकल्प हो जाएगा सी उत्तर प्रदेश। अगला प्रश्न, जीवाश्मी ईंधन ऊर्जा के हैं, अर्थात कौन से स्रोत है? चार विकल्प है, ए नवीकरणीय स्रोत, बी अनवीकरणीय स्रोत, सी वैकल्पिक स्रोत, डी इनमें से कोई नहीं। तो विकल्प हो जाएगा बी जीवाश्मी ईंधन अनवीकरणीय ऊर्जा के स्रोत हैं। अगला प्रश्न है, सरदार सरोवर बांध किस नदी पर बना है? विकल्प ए है गंगा नदी, विकल्प बी है सतलज नदी, विकल्प सी है नर्मदा नदी, विकल्प डी है ताप्ती नदी। तो इस प्रश्न का सही विकल्प हो जाएगा सी नर्मदा नदी। अगला प्रश्न है, टिहरी बांध किस नदी पर बना है? विकल्प ए है गंगा नदी, बी है सतलज नदी, सी है यमुना नदी और डी है नर्मदा नदी। तो इसका सही विकल्प हो जाएगा ए टिहरी बांध जो है गंगा नदी पर है। तो इस तरह से इस वीडियो में यही सब प्रश्न रखे जा रहे हैं। फिर हम लोग अगले वीडियो में अगले कुछ प्रश्नों का लौट लेकर उपस्थित होंगे। आपसे यही रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद।